असलाम वे पुराने चब लेक्चर्स में मैंने आप अपनों को पॉर्विलिटी के बारे में डिटेल में बता दिये अब वक्त आ गए कि आप इसके सोल्व करो बहुत ही कोचन हैं बहुत बच्चों वाले हैं कितने कोचन तो तो सेम किसम के हैं तो हम उनको एक साथ ही साथ ही देता रहे करना उनको तो खेर 6.4 पर आजाओ कि सबस्क्राइब क्या में चाहिए और अपने काम बहुत पर रुखे में और भी काफी कमेंट्मेंट्मेंट्मेंट्स हैं तो इसलिए मैं डेटा नहीं बताओंगा क्योंकि उसको इग्नोर करना है मैं इतना नुक्सान नहीं ह असलबास सॉलूशन और वह आपको बच जान तो आप भूक से भी देख सकते हो क्या बनाना है चीज़े सांद में बता भी दूँगा लिकाए क्या तो फाइंट प्रॉबिलिटी ऑफ गटिंग बाइंग जब भी दो कॉइंट टॉइन तो उनका सेंप्ल स्पेस बड़ा साम होता है स्वाइन कि सलूशन में आपने सैंप्ल स्पेस क्या होगा यह संप्ल स्पेस है जब भी दो क्वाइंट सो होते हैं यह चारा समकम अब सबसे पहला पार्ट नवर लिख वह परब्लिटी बता हो कि से पएसाथ हैं राप इसमें देखो तो दो तो आपकम्स है तेल टेल हैड़े तो पहले की पहले की प्रवाइड क्या होगी सेंफेस की इस तरीके साथ लिखोगे सेंफेस क्या पारुटी होगी तो अगर आप दो कॉइंट टॉस करो तो उन पे दोनों जो फेसिज हैं वो सेम आए मतलब 50% चाल सही है जाएड़ी बात है बागी 50% किया है कि पहले पर है तेल या पहले पर तेल दूसरे पर है पार्ट अपर टू में क्या पुलाब है अब इसकी पावबिर्टी के तो लिखते ना पावबिर्टी ऑफ आल है बहुत का मतलब दोनों कोई में हैड आ जाए वो ए होता है इसके एक इगदर और ना भी हो तो मैं वसला नहीं है इसके अधर आपे मतलब यह हुती आप लेक्र क्या होगा तीन आउट कम से कम दो आनी चाहिए जएदा तीन भी हो सकती है लेकि तब दो दफ़ा आप कॉइंट टॉस करोगे तो दो टेल कम से कम क्या जैदा-जैदा दो यहां सकता है उसका मतलब किस वाले को एक यह जैज़ फेवर कर रही है कि यह वाली है प्यासिबिलटी नहीं कि निफूझे को फेवर कर रहा है तो वान फ़ोर जाएगी है और आखरी एक एक वान टेल कम से wise कम 8 ला वाव तो टेल आजाए नहीं आप कम से कम एक जएदा ज़्यादा दो भी हो सकती है तो एक टेल वाले हैं यह भी एक वाला यह पिल वाला और यहां पे दो है तो यह तो तीनों केसे को फिवर कर रहे हैं प्रॉबबिलिटी हो जाएगी अपन फूर आप कोशन नमडू जाए यह दो-3 सवाल है मैं साथ ही कर एक टॉप्स आर एड़ेड अच्छा फाइंग अप्र वाइंड व्यूंट डाइस आपने थो कि उनके जो उपर नमबर आ रहा है उसको हम एड़ करने बताओ कि वह नमबर एड़ करने पर एट आए इसकी क्या पार्विलिटी है कि आपने दो टाइट है कि और उन दोनों मे पर तो आप सेंप्ल स्पेस निगालते हो ना कि ऑपर ओल आउटकम कितने है आपके पास तो वह जब आप दो धायर खेंकते हो ना तो फ़र्स पेंसे में बताया था कि शत्तिस आउटकम आएगे पहले पेपे छे आ सकते हैं दूसरे पे भी छे सथे हैं सबसे पहले आपने स होगा 1314 15 16 पहले लेगा पहले तो थे लिए पर ने पहले जाँ थे अब दो आज दो डाइश फेंको पॉसिविल्यटी बन सकती है आप लुटो खेला हो तो आपको बता इस सब कुछ ना को चाह सकते हैं अब आप आप देखना है कि इस पर तो प्रॉबिलिटी के दिनॉमिनेटर में 36 आएगा आप देख रहे हैं कि जिन इवेंट की बात की कहीं है वह किस केस को फिवर करें पहले है किस तो आप लिखना प्रॉबिलिटी सम इस एक्वल टू एड क्या प्रॉबिलिटी है इसकी तो आप देखो किसमें आ रहा है कौन- हम संवान प्लस सेमें बार एक आउटकर में जिसमें सम एड आ सकते दूसरी रहा नियुक्सा इसका सम एड़ इसमें 4-4 इसमें 5-3 इसमें 6-2 तो एक 2-3-4-5 पांच एसे केसे जिसमें सम एड़ करें बागी किसी में नहीं आएगा इस और मैं चूँस तरह जा रहे होगे त तो पांच यसी पॉस्पिटिटी दें जिसमें सम्ट एट तो प्रॉइटी क्या हो दें कि फाइफ अपॉन थेच्स पार्टमर्ट में बोलागा कि सम्ट एना चाहिए लिए सम इस एकुल टैन अपर टैन को कितने के इस फिवर कर रहे हैं वह पहली रहा है दोसी रहा में थीसी रहा है बागी सब को सम चोटे होगा चौती रहा है पर पांच भी रहा जाएगा चुछ नहीं तो तो नहीं आ सकता तो एक आउटकम है जिसमें सम बात है बागी किसी में तो आई 36 और यहां को दिखने में मिला रहा है मतलब 66 आना बड़ा मुश्किल होता है किसमत होती है चांसे बात का बहुत होते हैं कि 66 और तो सिक्स आता है आपके पास यह स्ट्रेंज चीज़ है लेकिन एक चीज़ मैं आप लोगों को बता तो एक थिरुटिकल प्रॉबिटी होती ह और एक थिरुटिकल होती है वन अपॉन 36 लेकिन मेभी आप दूसी दफा करो आपके छे से आजए तो आप बुलो है इसकी तो प्रॉबिटी इतनी कम थी तो दूसी दफा में आ गया तो उसका मत्ता भी होता है कि अगर आप पचास हजार दफा कोईंट आब करोगे न या बहुत मैक simum दफाँ केरोगे तब आपके नदर आएगा कि 66 आना बहुत लाइके लिए है या वन-्याना बहुत उन्लाइकली तूट स्क्राइल जौन ज़रता होगे ना पने ट्राइल जो है पचाज जार दफ़ा आप जब इसको करोगे तब आपको समझ आएक उन पचाह जार में बहुत कम दफ़ाइज एक डेर खरोगे तब आपको आपको नजर यह पीसलेगा ब और जो एक्सपेरिमेंटल प्रॉबिलिटी आप निकालोगे ना पचाहँजार दफ़ाइब करके उसके बाद देखोंगे मैच कर रही होंगे आप तो वही बात हुए कि जैसे वर्ड कप है तो यह हमारे सब्सक्राइब होगा अब एक और डाइस सवाल कहीं है मैंने पड़ा था है फाइस में तो बहुत यह जीव सवाल है फिर बहुत सब्सक्राइब लेकिर कर वा दोगह आपको बनानी है वें डाइग्राम में क्या है इसने की बात की रही है सबसे पहले इजी जिसमें दोनों आ रहे हैं अब आप इसमें फिल करो इवन नंबर भई होते हैं 246 क्या आपने एक साथ यह रही तो आपने देखना होते हैं पार्ट नमबर टू में का लिखा हुआ है एक नमबर ग्रेटर देन फूर ग्रेटर देन फूर कौन कौन से हो सकते हैं जब अब तीसरे वाले में सिर्फ 6 आ रहा है तो 6 common in sum में पहले में 6 आ रहा है दूसरे भी आ रहा है तीसरे में 6 में लिखूंगा छोटी जल्ग है यहां पर 6 लेखूंगा लेकिन यह बाद को नजब नहीं आएगा लेकिन आप लोगो समझा आगे होगा वीडियो के अंदर में क आपको निकालनी है तो आपके बास नमबर आए अब नमबर की क्या वागी होगी तीम हैंस के अंदर अचा अगर आप इसमें देखो थी नहीं है वन नहीं है तो आप वन और थ्री को यहां पर लिख दोगें बाहर क्योंकि ओवर और रेक्टेंगल का मतलब होता है सेंपल से आपने लिख नहीं होती है तो वन थ्री अंदर मौजूद नहीं है तो उसको बाहर लिख दोगे आपको बोले निकालो कि इवन नमबर आए तो नमबर के में इंदे कितने एलिमेंट से तीन है तो इवन नमबर की क्या होगी थ्री अपॉन सिक्स वान पॉन दो जाएगा तो यहां पर डाइगराम की जूरुत थी नहीं आपको वैसे भी सॉल्ट कर सकते हो लेकिन खेर जबर दस्तिनों नहीं बोला है तो आपको डाइग अलग बनाना इवन के अंदर आप इसको शेयर कर देना और तीसरे में आप जो को शेयर करना अलग अलग राएगा हमाना सवाल आपका कॉंप्लीट जाएगा और कॉन से था हां सेविन में लिखा हो यह हैं इन सिंगल थो और टू फेर डाइस मतलब दोनों को आपने एक साथ अब दोनों तरीके से उसकते हैं ना कि दो डाइस को आपने एक साथ पहंग दिया या एक डाइस पहंगी फिर दूसरी यह भी हो सकता है कि एक डाइक को दोदाब दिया यह एक ही बात बनेगी सब के अंदर फाइंड अब देखो अगेन आपने इसमें चीज मेंशन करने हैं मैं दुबारा मैंशन नहीं करना अचा भाई मेरी एडियो में दर्थ होता है थोड़ा यूरीक एसिट मेरा बढ़ावा होता है that's why मैं हिलता रहता हूं लोग एक दफार कॉम्में मसला क्यों हो रहा है फ्री में बढ़ रहे हो खरतों लेकिन अगर आप लों को डिस्ट्रब आप नंबर्स और डाइस बिट्वीन टू एंड यह जो आपके पास दोनों डाइस आपने फैंके हैं उन पर जो नंबर्स आए हैं उनका जो प्रोड़क्ट है वह टू और टैन के दर्म्यान होना चाहिए जिसमें लिखा है बहुत इंक्ल्यूसिव मतलब टू और टैन भी इसके अंदर मतलब प्रोड़क्ट या तो टू आजया या टैना जया इनके दर्म्यान आते हैं ऐसे कितने आउटकम्स हैं तो आप इसको नाम देदेना कुछ फॉर जैंपल इसको एक नाम देदेना कुछ भी सबसे बेरे सेंपल स्पेस तो यह हो गया नो इसको आप एजरे अब इस एक को कितने केस फिवर कर रहे हैं आप जहां पर जाकर देखोगी आपने देखना प्रोड़क्ट तू और टैन के दर्म्यान होना चाहिए तो अगर आप इसमें देखो वन आदेगा मैं यहीं भी मैंशन कर देता हूं यह चीज़ आपने अलग मैंशन करनी है जितन इसको बोल देना और फिर आप प्रोड़र्ट नियुक्त तरह वह यह चीज़ निकालना यह बी इची बात होती है तो एक एंदर आप यह सारे आउट को मेंशन करने जो कि आपको बता हूं इसमें प्रोड़क्ट 2 आ रहा है इसमें प्रोड़क्स 3 आए 4 5 6 इन सब में प्रो है इसंट तरह यह घई है यह जामिल नहीं वह कि यो तरह हैं इसे तरह सब लेंगे तो कितरे होगे एक दो तीन चार पांग छे साथ आठ नाओ दस गैरा बारा तेरा चौदा बंद्रा सोरा सतर अठारा इसके अंदर आएंगे तो जब आप इसकी प्रॉबिलिटी निकालोगे प्रॉबिलिटी हो जाएगी एटीन अपॉन तो बहुत ज़़ा चांसी है जिसमें प्रोड़क्ट जो है मतलब दोनों डाइस पर जो नंबर आ रहा है उसको जब आप मुल्टीप्लाइब कर रहे हो तो जो प्रोड़क्ट आ रहा है वो फाइफ से डिवाइट करोगे तो रेमेंडर कुछ नहीं बजएगा एक होल नमबर आ रहोगा तो ऐसे कौन से इनको जो जो सबसे पहली बात यह सके अंदर आएगा वन को फाइट से डिवाइट करोगे तो टो एक तो यह हो गया फिर इसका प्रोड़क्ट टू है यह फोल है यह सिक्सारी एक तैन इसका मतलब यह बिदिवाइब होता है पाइट से सब्सक्राइल यह प्राइट सरे डिवेजबल है और यह फॉर एट सब्सक्राइब होंगे तो काउंट करो एक दो तीन चार पांच छे साथ नाओ दस और यहां से क्या आगे को मैं काउंटिंग में में मैंशन कर देना के सब्सक्राइब उसके बाद एक और भी सवाल मुझे नदर आया था अगें अभी सेंटल स्पेस बनाओं के इफ दर टू नंबर अपेरिंग अडिफरेंट फाइंड़ को बोलें के पार्ट नबर में आपने अप्राइब करनी हैं लेकिन उसे परण होला है के दिफरेंट होना चाहिए मतलब दोनों कंडिशन है एक स्वाल में आपने अप्राइब करनी है कि मतलब इस वाले में यë शामिल नहीं है य यह शामिल नहीं है ये शामिल यह उसकता है यह आपका रीजयन है जिसका संब यह लिए यह पसी ना कर सकते यह इसका सब्सक्राइब नहीं इसी तरह यह सकते हैं पूरा मेंशन कर देना त्वीरण जाएके गिल्व इसको मिटा जगते ना ताके प्रचान सके या अलग से मैंशन करने होंगे इसमें सम्स से कम है इसमें कम है और उन्हें पुलाए कि सम्सिख से कम अगर दोरो नंबर स्वाहल में पहले हैं कि दोरों डिफेले होना चाहिए अगेर इसमें सम 6 से कम है, 6 से कम, 6 से कम, कम, बदर ये तो 6 ही है न, इसी तरह ये भी शामिल होगा, ये भी शामिल नहीं हो सकता, और इसका सम तो 6 से ग्रेटर है, इसी तरह ये शामिल हो सकता है, ये शामिल हो सकता है, लेकर 6 से ग्रेटर है, इसी तरह ये शामिल हो सकता है, यह शामिल नहीं हो सकता और यह तो पैसे शामिल भी नहीं हो सकता तो कित्रे हो जाएगे एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नौ दस गैरा बारा के स्विवर कर रहे हैं तो प्राइलिटी हो जाएगे 12 अपॉन 36 सॉल्फ करो तो वन अपॉन 3 आई होगी यहां पर कि यह बाद में पता चला है कि यह भी डाइस वाल है तो यह में बाद में सॉल्फ कर वारूं है उन्हें मिटा दिये जो सेंपल स्पेस का था लेकिन आप लों के सामने होगा अभी फोड़े दर पहले तो आप लों को याद हो गई है क्या नहीं बोले आप इसके लिए पूरे स सेकेंड फ्रो इस लेस्टें सेमें लेस्टें फॉर कि पहले पर आपके पास को यह बना आजे और दूसरे आपके बास पोर से कम नंबर आजे तो अगर आप पहली रहा में देखो गेंगे ना पहली रहा में इवर नंबर आएगा मैं यह आउटकम लिख देता हूं कुशन पहले नंबर नेरे लिख देता हूं तो आप जो कि ने पर Kleine के पहले योगा में देखो तो पहले नंबर पर तू था यह वलबह 새 ना रहा है और दूसरे से कन बbu 이제 तो दूसरा होगा फूर नय यह पहली दूर कि अश्ट हमें ऐसा कोई भी उप इस चुर्ण तरीके से तरीके से बूल को उद्धरिक्ण प्रक्विद्न है तो इन सब अगर आप पहला देखो पहला व्हार देखो पहला एवन है और दूसरा आप देखो तो स्क्तिक्रिक्त्राओं सब्सक्राओं और नौट नोट कम आ रहे वैसे भी आप इसको मालूम कर सकते हो पहली तो में अबन कितने हाथ हैं तो फोर से रवर कितने आ सकते हैं तो तो थे उस तरह आपके कर सकते हैं तो नाइज बहुत रहें दो प्रड़े सिल रहे हैं और हैं काफ़ी इस कुर्शन इतनी है लिख देना टोडल बॉल्टी अच्छा फिर लिखा मैं आउट विच ग्रीन फाइफ फाइफ पंदरा रेड है तो लिख देना पंदरा रेड है एंड रिमेनिंगा ब्लैक रिमेनिंग कितनी अभी 20 है तो ब्लैक बॉल बीस है अब बॉल इस ड्राइब उठाइए तो आप कमिनेशन यहां पर यूज नहीं कर सकते हैं वहना मैंने आपनों को बताया था पुराने लेक्शर में कि जब बॉल्स या कार्ट जो आप उठाते हो ना के तरी बॉल्स है इसमें से दो कार्ट उठाए या तीन बॉल्स आपने डिजिए तो चालिस तरीकी साब पर सकते हो एडिए दूसरी वाली तीसरी वाली इस तरह उठाए तो यहां पर जूष करने की ज़रत नहीं बढ़ती वैसे हैं तब ही इसी सवाल सब्सक्राइब करें कि नंबर इस अदर नबर फॉर्टी होंगे और उनमें से एक उठानी तो चालिस तरीके से वहां सकते हों कि लिखाएब आपने उठाई है मालूम करो अचा इसको इस तरह भी लिख सकते हों आप यहां पर ना इस ताहरा लेट कर सकते हो कि नमबर पूरा भी आप लिख सकते हो इस तरीके से समझाने के लिए देखो डिफरेंट तरीके होते हैं जो आपको असानी हो यह गाइट पर अच्छा लग रहा आप उस्तला कर लो मैंने कोई इसको आप लिख सकते हो नमबर आफ जी लिखा आप कर देना नमबर ऑफ इतनी है नमबर आफ रेड़ बाल इतनी है और टोटल जो है बहुत है उसको चुरू में मेंशन ना भी करो कर दो तो बहतर है क्योंकि सेंबर स्पेस और टोटल में फर्क होता है टोटल अगर 40 वाल हो और आपने उसमें से दो उठाई हैं तो 40 C2 सेंबर स्पेस होगा जबकर टोटल तो 40 है तो टोटल सेंबर स्पेस दोनों अलग बात होती है यहां पर आपको सेंब नदर आ रहे हैं तो यह मैंशन करते हैं आप आप आज उस सवाल पर लिखा है कि भाई जो एक पॉल आपने आप यह उसमें ग्रीन हो इसकी चांसित है तो इसको समब चांसिस क्या हैं प्राबल्मिलिटी कि वह ग्रीन हो हो चांसिस है कि नम्बर ऑफ ग्रीन बार्स और डिवाइब ग्रीज़सेंब्वाइब थे वाट्थ सेंबर सफेस यह जए ऑपाउन इस पांट बालिए कि बाल कि ब्लैक बॉल हैं वीश हैं तो यह लिख देना पूरा इसी तरा भी सब्वाइन वारा इसको नौट ने की नाप इसको लिख देना नौट गरीम परफेंटी कहाँ सकता है इस चीज़ को और जो ग्रीम की आई उसको माइनस कर दो मैंने बताया था this concept complimentary events का complimentary events क्याते कि एक event हो रहा है और दूसरा नहीं हो रहा है यह मतलब है तो green आना और green नहीं आना यह complimentary है तो जो आपने इसको इस तरह लिख सकते हो कि इसकी probability क्या होगी आफ इस तरह simply बना सकते हो कि Green आने की ब्लैक और पॉबिटी को आठ दोगे लैकी वन पॉब्रीटे और रेइगा जोड़ी फॉटिक एक्टी पॉटी पॉटी तो इस तरह की आप स्वाइब करेंगे त्टी हों अगुटी तुर शॉलिक तरह को वहाला सवाल है मैं क्या करवां इसके अंतर मैं समझा देता हूं फोर में लिखा है अगें एक कार उठा रहे हैं मसले ही नहीं कुछ इसके अंदर 52 कार्ट होते हैं एक उठा रहे हैं वह वेल शबन का मतलब किसे तरी के दर शबल किये हो यह नहीं कि उपर सारे किंग है तो अंतरो 30 छलब कार्ड होते हों तो 52 मेंसे आ क्ला के Cash क्वब वो, Ajax टाओ कितने अच्छाश कार्ड हैं कि इस लड्चा कुछ इन करना तो हमाना आप दो पॉसिबिलिटी है मर्द और और वरत पीसिटि वहाँ पैदा होई को लेकि चलते प्रॉबबिलिटी है आप उनकी प्रोबिल्टिटिटी दाथ से निकाल रहत है तो क्या हो गाई है इस थो उसकता है यह वो गरल हो सकता है अगर आप उन्होंजों प्रॉपर तो पहुस्ता बनाते हैं तो बॉई गल दो पस बेरेटी इंद पर आपको दूसरे मी न क्ला क्या हो सकती है दूसरा भाइल भी हो सकता है एक तरफ वो सकते हैं ऑग मुझा करो क्या हो सकता है क्या है न नहीं को सकता है और अगर को यह ग्यान होगा क्योंकि अगर तीन लड़किया हो जाए तो कोशिश क्या होती है लड़का होना चाहिए तर उसी चक्कर में पांच छे साथ आठ लाइन लग जाती है बुरी साथ बहने एक भाई है कि अगरण किस टॉपिक पर निगल गए अब इन आपकम्स को कर दो तो क्या होगा पहला पहला दूसरा थीसरा पहली पहला पहला दूसरा थीसरी गश्री अप पूरा बन नहीं आप इन्होंने क्या पॉसिबिलिटी लिखी वी है आप इनके सामें लिख देना यहां पर यह पूरे आठ आट आउटकम जहां हो मैंशन कर देना फिर लिखना कि लैट एवेंट के त्री बॉइट हो तो फिर प्रॉबिलिटी आप ए निकाल नहीं क्या होगी पर तीन बॉइज होने का एक ही आउटकम है और और कितने आठ तो वन अपॉन एट कम प्रॉबिलिए ना तीन अगर आपकी बच्चे होंगे तो बहुत कम चांसे जैके तीनों बॉइज हो कि ए एक्जेक्ली व्यूख कि जिसमें दो यदे चाहिए अव पहला वाइल हो दूसरा गर्ल हो तीस जाए मढर्यानו साथे मेरे बदो कि दो ons अभी वाई हैं यसमें दो वाय सैंगे बी जी इसमें गोन्फार तीर अच स्हां बहुत पहले ओप फ्रश्र ट्रश्र को सामिल नहीं कि इसमें थीनुट तो जाहिए पहले पहले समय कि इसमें और इसमें अग्जश्री दो और आप नाम देते नहें यहां एक जीस दो सकती है तो मतलब यहां पर एक ही पॉसिश्र थर्ट वह नजी वह है कि पहली के रहावा बाकि सब possibility में इस यह गल होती है या दो भी सकते हैं या तीन भी हो सकती है ब्सक्राइब भी जी इसमें पहला व्लाइब को निकाल तो भी इसलेंगर करना है जिस को आप एक है रहों ना उसके अदर मेंशन कर देना कि ए में जए तीन आ रहे ना को मैंशन करना उसके बाद एंकी पॉभलिटी निकालना यह निया सब कर भा नहीं सकता है ताइम बहुत लगए इसने आप सब्सक्राइब में क्या बंदा बोले एक मार्बला उठा रहे हो लिखाव है एट में अमें यहीं पर सौफ करा सकतों बहुत इसी सवाल है अब मार्बल इस डॉन एट रिंडम एट रिंडम एट रिंडम वाक्स कंटेनिंग ट्वेंटी रेल टैन वाइट पच्छिस और इंच पर ब्लू पूरी रोड़ने क्या लगा दिये मार्केट लगा दिये के रैड बीज है आप वाइट जहें वो दस है और इंज वो पच्छिस है और ब्लू जहें वो पंदरा है टोल कितनी बॉल्स है टोडल अला बहा करें सब्सक्राइब होगा क्योंकि एक उठाने सब्सक्र बैस सब्सक्राइब और इक पर उठानी है तो कितने तरीकों से उठा सकते हो सब्सक्राइब इसको नाव देदेना कि लेट एब जाए और रड़ वारवल आजया तो इसके अधर कितने आउटकम होंगे मतलब इस यह लिखने के बाद ने के बाद नीची एची लिखना किस एक अंदर कितने आउटकम्स होंगे तो भाई इसके अंदर आउटकम्स होंगे नमबर ऑफ और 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 ना तो एन ओ और नो का मतलब नमबर ऑफ और इनको सवाल में इस तरह जाता बेता है अगर मसीद अच्छा करना जा रहे हैं सवाल के स्टार्ट में लिखने लिखने के एंपर ने लिखने आफ यहां पर जो एधकर हैं Olard प्लस रेड़ कि इतनी देड़ क्योंकि दोनों की बात कि अधिए ना ऑरेंज और ने काथ एड़ में आपने और अनुनियों उनियु नहीं मतलब यहां पर डिस्जॉइंट है जाओ और यहां ठाइच है जायर सी बात है और जो रेंड में से ऐसा बुछ तो नहीं कुछ नहीं है जब कॉमन उता है तो प्रिक्रेट्ट भी कर रहे होते हो न तो कॉमन तो कुछ भी नहीं डिस जोइन पर सिंपल आप एट तो और एट कितने हैं और एड़ के दिने हैं इस हैं तो यह जाएगा 45 उसके बाद आप इसक करने का यह दूसरा सब्सक्राइब करने का तरीका यह है कि आप इनके अलग पॉइलटी निकाल के एड़ कर दो जैसे और इसकी पॉइलटी होगी ट्वेटी अपॉइलटी होगी इन दोनों को तब भी आ रहा होगा डिफरेंट दरीके सकते हो अब इस तरह कर देना पी और इं पार्ट में बुलाव है नौट ब्लू और रेड़ नहीं आना चाहिए इसका क्या मतलब है कि ब्लू और रेड़ के इलावा आजाए ब्लू और रेड़ कि अलावा है उसका नदब पॉइलटी आजें वोई दोनों तरीके से निकाल सकते हैं यहां पे सिंपल आपको बोले व सब्सक्राइब करने का एक और तरीका भी है कि ब्लू और रेट की पाइटी निकाले ना 20 प्लस 15 35 पॉन 70 नॉट ब्लू और रेट को क्या होगा जो इसकी पाइब इसको बन से माइनस कर देना नॉट ब्लू और रेट की प्रॉबिलेटी आ रही है 35 पॉन 70 नॉट ब्लू और रेट की क्या होगी वन मेंसे जब 35 पॉन 70 करोगे तो अगें 35 पॉन 70 या देगा रहा है दोनों तरीके साब इस सबागों सॉलू कर सकते हूँ पार्टनमस्री में क्या बुलाब है रेड हाजा राए राए ब्लू आ जाए इन तीन में से कुछ भी आजए या तो रेड हाजाए या या वाइड आ जा जाए या ब्लू आजे अगर एक साथ बूलाओ देना कि रेड भी आए खर एक साथ तो नहीं हो सकता ही लिए वह सवा लिटी का है 50 ना तोन 70 तीनों को एड़ कर देना आपके बसांता नहीं पड़ा इजी है देग इंग कोईन जैक ऑफ क्लब और रिमूव डेक ऑफ डिटू प्लेंग कार्ट वही जो फिटीटू कार्ड देना उसमें से आपने केंग कोईन जैक ऑफ क्लब क्लब के तेरा कार्ड होते हैं मैंने बतायाता कि तीरा क्लब की कार्डविन उसमें से जो कलब का जैक है है उसको नाँख की निकाल दिया तो हुआ है आछा कर ड़िख कितने काट रहें हैं कलप के नदर रहें क्लब कर अंदर रहें काट आन्दर और रहें दस काड तो لे Eng direkt कि तो बहुत पॉसिबिलिटी बन सकती है सवाल देखे सवाल में करना किया आपको कार्ट इसका मतलब 49 कार्ट में से आपने एक कार्ट उठाया है अगें जो सेंपल स्पेस है उसमें 49 बनेंगे क्योंकि 49 में से एक कार्ट उठाया होते हैं तो आप बोलते हैं 49 c2 लगाते हैं लगा है तो पार्ट ने कि निकालो हाइब हाट कितने लगा आप की ते हैं हाट को फार्ट नहीं है। हाट के तेरा आपनी जगाके तो पार्ट धाया टी नाइनग्ल Swarki ॉट्व में मूठर आपको अच्छा है लगतर आप ऊच्छा है ना आप उसको मैंने बहुस् droppingize आपको बताएं इस तरह आपकर सकते हो या गाइड भूप में आपको अपने से डेटा मिल जाता है पार्ट नमर टू में बोला हुए अगें को फरक नहीं को फरक पड़ा नहीं को फरक पड़ा है देखो जो उन्होंने यहां पर कार्ट उठाए थे ना यह तीन जो क्लक के कार सब्सक्राइब को फरक नहीं पड़ता हाट के तेरा कार्ट तो अपनी जगा पर मौजूद थे लेकिन पार्ट तुम्हें बोलागा कुई अब सब्सक्राइब कितनी है क्योंकि वैसे तो चार कुई होती है लेकिन आपने क्लब के उठा लिए उसका मतलब अब रिमेनिंग क कितनी है अब अगें यह चीज़ डेटा में मेंशन कर देना कि रिमेनिंग कुई अब तीन है क्योंकि एक कुई तो आपने उठाके साइट पर रखती है तो आप प्रॉबिलिटी क्या होगी त्रिया पॉन फॉर्टिनाइब क्लब क्लब आने के कितने जांसे हैं तो भी पहल आपके पाद 26 रेड़ों चबिस ब्लेट होते हैं यह जो अंदर आते हैं इसकी क्या प्रवाबिटी अब रेट के अंदर 9 कितने होते हैं देखो अगर आप बड़ी बड़ी क्लासिफिकेशन देखो ना बलैक बलैके दो होते हैं है क्लब स्पेड कि ए प्रोते हैं कि अंदर होते हुआ चाआ यहां पे होते यहां पर एक आपको सहते हैं आप N 9 NK , ओसमें 9 exist कि रेड़् कर नाइन कार्ड भूआ इसके क्या चांसित हैं तो रेड़ के इंदर दो नाइन के गए ना तो टू अपॉन-49 इसकी परवरेटी होगी अकर यह बात बहुते ना तो यहां पर होता है चार क्योंकि यहां पर चार है और क्लब में जो आपने की पूछी नहीं पूछी उन्हें नहीं और रेड रेड के इंदर जो नाइन है वह आने के इतने चांसिज इसका मतब चांसिज तोड़े का मुझें जाएंगे स्पैसिफिक बात कर दी गएगे तो रेड के ना दो नाइन के कार्ड होते हैं तो तो अपन फॉर्टी ने यहां पर पॉर्टी हो जाएगे जोग है सवाब कोशन नाबर 10 जो है अगें डाइस काता करवा दिये 11 जो है इसी तरीकर से 16 जो है यह थोड़े अलग है यह उसके हैं यही बात 13 के अंदर भी है इनको एक साथ ना सौर्व करवा दो ट्वर्ट में लिखा है इस वन कार्ण सेलेक्टेट एड रेंडम फॉर्टी ट्रीट ट्रीट कार्ण सेंपल स्वेस्टेने कितने होंगे 52 होंगे 52C1 52 में तो 52 तरीके से आप उठा सकते हों कि अब सवाब गोला रहें कि क्लब आ जाए या फेस आ जाए या बोद नों आते हैं बस्तार ऐसा कार्ण आज है जो कलब भी और फेस्ट नहीं करते हैं वह कहते हैं कि प्लब के कितने कार्ण होते हैं क्लब के 13 कार्ण इसका मदब ब्रटीफाइब कार्ट आप निम्रेटर में लिखोगे वह बात भूल जाते हैं कि जो तेरा क्लब आपने गिने हैं और जो बारा फेस कार्ट गिने इसमें से कितने कार्ट आप इसको अब इस तरह भी लिख सकते हो कि यह डैटा बनाना टोड़ टू कार्ट सेंपल स्विस्स में कितने 52 हैं और जो आपका इवेंट को नाम देना लेट एवेंट के वो कार्ट फेस हो या क्लब हो या दोनों उसके अंदर कितने उस इवेंट्स के अदर जिसको आपने एक न ल्ही वनपें को इसको इसको चलो अजसर को में करते हैं इसमें क्या ठude और यहा आपने फेसगार्ड केंदर भी कियों पह्香 रगण। मतलत यह जिएत्ञ करने के क्लब को आप एक दफ़ा है क्ल लुक्रीं का उलूखक घलोगे यहां यहां होता है यह एक Feel अबआ कि यहां लो looking इस कार्ट को बोल दो तो यहां पर ए यूनिन बी की बात की गई है ना क्लब या तो अगर आप इसको सॉल्ट करोगे ना थिर्टीन प्लस 12 यह होजाएगा 25 25 में से 3-22 तो 22 इसके अंदर आएगे ने वे तो यहां तो 22 कार्ट जिनकी बात की जारी है इन 22 मेंसे कुछ क्लब के होंगे से कुछ क्लब के होंगे और कुछ और तीन ऐसे कार्ट होंगे तीन और आपको जardsườ्टीन की तो िरिप Фूबड तो फॉस्स थर्टिफाइब एक चूज करने के थर्टिफाइब तरीके हैं इस प्रोबिलिटी देट चूजन नंबर किस डिविजिबल बाइट और नाइब प्रोबिलिटी बताओ जो यह काट आपने चूज किया है कि वह या तो अब आपने यहाँ दो इवन्ट मनाने एक को सा कोशन है को नाम देना एक होगा जिसमें नमबर डिविजिबल बाइट है अब कौन-कौन से नमबर डिविजिबल बाइट है एट इसके बाद जो नमबर से हैं वो फिर थर्टी फाइफ से ग्रेटर होंगे क्योंकि सवाब में बुला था वन से लेकर थर्टी फाइफ के दर्म्यान ही आपने चूज करने इसके बाद जोगा 40 होगा 40 35 के अंदर नही इसके बाद 36 होगा 35 से बाहर है इसका मतलब कुछ कॉमन भी नहीं है तो यहां पर आपके पास एट से डिविजिबल को नमबर आजए या नाइन से डिविजिबल आजए तो टोटल साथ केस इसको फिवर कर रहे हैं तो इसी की अगर आपने निकाल ली हो तो सेविन अपॉन 35 प्रॉबिलिटी आजएगे मतलब वन अपॉन 5 कि 15 में क्या बुलब है अब एक कंटेरी के सवाल बहुत किया 15 लेका 25 बाल इस एधर और वाइड और वाइड और वाइड और वाइड और वाइड का यूनियन तो पच्छिस रेड है दस वाइड है पच् प्रॉब ऑड तो प्रॉबिल्टी आजएगे में तो पहले टारगेट की 0.5 दूसरे की 0.3 और तीसरे की सीगी मतलब 0.6 अप्र इंडिपेंटेंट यह बड़ा इंपॉर्टेंट था हमने बता लिया कि फाइल आपने इंडिपेंट लिए फाइल आपने इंडिपेंटेंट प्रॉबिल्टी इंडिपेंट होना तो फिर सिंपल मुटिपलाइब नहीं करते महां पर कॉंपलेक्सिटी आजए लेकिन अगर इंडिपेंटेंट है और एक साथ अब यह आएगा परफॉर्म करने का तो फिर सब्सक्राइब करते हो और इंडिपेंटेंट इवेंट से तो इसको मल्टिप्लाइब करना देखना बहुत ही चोटा नमबर आ रहा होगा तो वह नमबर आपको बताएगा कि यह इतनी परफॉर्टी है कि तीनों अपने टार्गिट को हिट करेंगे तो एक साथ अगर तीनों टार्गिट को हिट करें इसी परफॉर्टी भी जैदा होती लेकिन इनकी अलग-अलग हिट करने की प्रफॉर्टी कम है एक साथ अगर हिट कर जाए तो बहुत बड़ी बात है कि आपके प्लेयर्ज में टॉप त्री ऑडर जो है पुराने जवानों में नहीं चलता था अराम से आउट हो दे फिर मिजबा आके समालता था तो अगर सबसे पहला है क्वर्शन नमबर 11 11 में क्या मैंशन किया वानों नहीं मैं में मैं में आपको प्राइबिटी एक देदी ए कि है अच्छा फिर उन्हें देटी देओ पिर उन्होंने और सेंब्सेवी कि डेंडिये। पार्ट मनने आपको बुलागा है probability निकालो probability of a given that b हो चुका है मैंने भीतार स्का फार्मॉला क्या होता है probability of a intersection b divided by probability of b तो पुट कर दो intersection b की है 0.2 divided by b की क्या है 0.7 solve करना आफ वह पुट नबर तो बुलाए probability of b given that a अगर अगें इंटरसेक्शन की प्रॉबिटी जिरो पॉंट टू डिवाइड वाई अब एकी प्रॉबिटी जिरो पांट थी है क्या करना है सवाल के अपने बच्चों वाला की कुर्शन नमर्ट 13 देखो तो इस सवाल नहीं तीन सवाल है त्रिटिक में लिखा आप है फ्रॉब्टु इवेंट ए और बी ए बी की प्रॉबिटी देदी है यूनियन की देदी है अच्छा ये डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट का नहीं है मिदे जान तक लगते हैं यह तो बड़ा इजी है यह तो व वहला सवाल नहीं जो मुश्किल टॉबिक तो सिंपल एजी की प्रॉबिलिटी निकालने का कॉंसेट होता है वह ने बताया था जब आपने एजी प्रॉबिलिटी निकालनी है और एवेंट्स में कुछ ना कुछ इंटरसेक्शन थी हैं मतलब एक साथ भी वह सकते हैं तो प आपको यह चीज निकाल नहीं है तो इस वार चीज को इदर लेया और यह यूनियन वार चीज दो जाएंगी सब्सक्राइब तो एक इंटरसेक्शन के यह वह पुरा पूरा तो आपको पता है 0.5 0.2 0.7 हो जाएगा माइनस इसको कर दो तो 0.3 आपको फाइनल आजाएगा अन्हीं आपको सिर्फ एक ही प्रॉबिलिटी दी रिए कोश्च नंबर 16 आपको उन्हें एक ही प्रॉब्यबिलिटी दी ए वन एप उन्पॉन ओंफोर और उन्होंने दी विए प्रॉबिलिटी ऑफ ए गिवन डैट बी हो चुका है ज़सा और बुलावां वह फाइंट प् और probability निकालो B ये दो काम करने हैं मैं फॉर्मला बता देता हूं असानी से आप लो निकालो गया अच्छा आपको भी क्या पता है देखो ये चीज़ जो है अगर आप इसको इसका फॉर्मला भी आपने पढ़ा है इसका फॉर्मला की ये फॉर्मला होता है मैं लिख देता हूं पी बी ए का फॉर्मला होता है एंटर सेक्शन भी डिवाइड बाइए की प्रॉबिलिटी ये फॉर्मला होता है तो आपने क्या करना है सॉलूशन में सबसे पहले इस फॉर्मले को करना है आपको पी ए पता है यहां पे ये भी चीज पता है ये भी चीज पता है आप यह सामी से निकाल लोगे भी 10 को इसे Multiply करते हैं वन अपॉन 4 से multiply कि अब तो Our 3 मतलब 3 our को फिर निकालentryजी क्या लोगे आप इसका फर değildर करना तो आपको पी बी निखाला अब आप ने इंटर्सेक्शन मोर्टी मालूम कर लिया होगा उन्टेक्शन बणा अपांट सिक्सार था और यह चीज आपको अल्रेडी सवाल रिक बता है इसको अदर ले जाना और इसवाइस को दिल रिया ना तो पी बी आ देगा वन अपांट सि कि बटारेंगे यहां सब्सक्राइब